एक छोटी बच्ची अपनी माँ से अनानास काटना सीख रही थी क्योंकि वह business करने में अपनी माँ की मदद करना चाहती थी, लेकिन उसकी माँ अपनी बच्ची को पढ़ाने के लिए स्कूल में भेजना चाहती है, पर कमाई नहीं होने की वजह से बच्ची स्कूल में नहीं जा सकती। और बच्ची को एक दिन एक आइडिया आता है कि क्यों ना अनानास से बनाई icecream मार्केट में बेची जाए, और वह अनानास को icecream साइज़ में काटकर अगले दिन बेचने निकल जाती है और मार्केट में अनानास ले लो कहकर दिन भर चिल्लाती है, लेकिन उसकी icecream कोई नहीं लेता, उसी कारण उसकी icecream भी खराब हो जाती है। तब उसकी माँ बच्ची को मार्केट भेजती है और लोग अपनी चीज़ें कैसे बेच रहे हैं ऑब्जर्व करने बोलती है और लड़की मार्केट जाकर सभी ऑब्जर्व करती है और बेचने के तरीके भी सीख जाती है। अब बच्ची घर आती है और icecream का एक पोस्टर बनाती है और उसमें पाँच का एक और दस का तीन लिखती है और अगले दिन फिर से icecream बेचने निकल जाती है। तब बच्ची रास्ते पर वही चिल्लाती है जो उसने कागज़ में लिखा हुआ था और वह सुनकर लोग उसकी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाते हैं। तब उसकी सारी icecream बिक जाती है। ऐसा रोज चलता है और कुछ दिन में उसे चिल्लाना भी नहीं पड़ता, बल्कि उसकी icecream उस एरिया में फ़ेमस हो जाती है। तब उसकी माँ भी फल बेचते बेचते जूस बेचना चालू करती है और दोनों माँ बेटी अपने काम में लग जाते हैं।